सब्सक्राइब कीजिए इंडियन नीज एनालसिस चैनल को और दबाईए बिल आइकन को ताकि आप कोई भी फ्यूजर की अपडेट मिस ना कर सके जएएं दोस्तों सुआगत आपका इंडियन नीज एनालसिस के एक नय एपिसोड में आज के इस एपिसोड में हम अमेरिकी नौ सेना के सबसे गौरो साली और सबसे ज़ादा प्रसिद और एक ऐसा एरक्राप जो सबसे ज़ादा पसंद किया गया लोगों के द्वारा उस एरक्राप की बात हम करने वाले हैं आप समझ गए होंगे कि हम कि सेयर क्राप की बात कर रहे हैं जी हां हम बात कर रहे हैं F-14 Tomcat के बारे में तो काफी लंबे समय से ये डिमांड थी कि F-14 Tomcat पर वीडियो बनाया जाए तो आज के इस वीडियो में हम बेसिकली बात करेंगे F-14 Tomcat के बारे में दरसल अमेरिकी नौसेना का कोई भी प्लान ऐसा नहीं था कि वो F-14 Tomcat जैसे किसी भी एरक्राप को अपने बेड़े में सामिल करें लेकिन वो क्या घटना थी जिसने अमेरिकी नौसेना की सोच बदल के रख दी आज के इस वीडियो में हम उसे की बात करेंगे फिलाल आपको बेसिक इंट्रो दे दें कि F-14 Tomcat अमेरिकी नौसेना का एक सुपर सोनिक ट्विन इंजन ट्विन सीट ट्विन टेल वैरियेबल स्वीप विंग फाइटर एरक्राप था और ये F-111B फाइटर जेट प्रोग्राइम के कॉलाप्स होने के बाद बनाया गया था और काफी लंबे समय तक ये ये यूनाटेट इस्टेट की नेवी का एक मेन फाइटर एरक्राप था आपको यहाँ पर बता दे कि इस एरकाप का सबसे जादा जो यूज किया गया वो इरान इराक वार में किया गया और वियत नाम युद्ध में और काफी लंबे पैमाने पर इसका यूज किया गया आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि F-14 Tomcat एक Interceptor भी था एक Air Superiority Fighter भी था और बाद में 90's के दशक में इसको Multi-Roll Fighter Air Carp में भी करवर्ट कर दिया गया और इसका जो Multi-Roll Variant है वो अभी भी इरान की Air Force में कारे रत है इसे United State की Grumman Aerospace Corporation ने बनाया था और इसने अपनी पहली उडान को 21 December 1970 को भरी थी वहीं अमेरिकी नौसेना में इसको 22 सितंबर 1974 को सामिल किया गया था और 22 सितंबर 2006 को इसे वहाँ से रिटायर भी कर दिया गया तो यह थी इसका Basic Intro अब आईए बात करते हैं F-14 Tomcat के बारे में देखे F-14 Tomcat जैसा कि हमने बताया कि 21 December को इसने हमने पहली उडान भरी थी 1970 को और यह अमेरिकी नौसेना का एक में फाइटर जेट था और इसे USS Enterprise और USS Nimitz में इसको रखा गया था और यह उस समय अमेरिका के पास जो कार्यरत जहास थे जैसे कि मैकड़नल्ड डगलर्स का F-4 Phantom 2 था उसको रिप्लेस करने के लिए बनाया गया था तो तो कहानी इसकी यह है कि अर्ली 50s में जब अमेरिकी नौसेना अपने एरक्राप के साथ कहीं पर जाती थी तो उससे सबसे आदा खत्रा होता था वह एंड लॉंग रेंज की ऐसे केरियर बेस फाइटर का जो अमेरिकी नौसेना की सारी जरूरतों को पूरा कर सके तो सुरुआत में तो यहां पे काफी विवात था इस विशर को लेकर के क्योंकि यूएस नेवी यह वो दौर था जब यूएस नेवी और यूएस एयर फोर्स अपने अपने लिए एक टैक्टिकल फाइटर एक्सपेरिमेंटल प्रोग्राम रख दिया जो कि यूएस विशर फोर्स और यूएस नेवी दोनों के साथ चलना था अब इसमें यह प्रस्ताव दिया गया कि पहले यूएस नेवी के लिए उस समय जो एफ ट्रिपल वन भी फाइटर एयर क्राप्ट यह सुपर्सोनिक स्पीट को पाने में असफल रहे या काफी लंबे समय तक यह सुपर्सोनिक नहीं रह सकते थे वहीं केरियर से इनको ऑपरेट करना बहुत मुश्किल था यूकि इनके जो गुण थे वो इतने अच्छे नहीं थे कि इनको केरियर से ऑपरेट किया जा सके और फाइनली F1-1-B का जो प्रोजेक्ट था वो कॉलाप्स कर गया अब वहीं पे एक तरफ जहां सोवियत यूनियन अपने आधनिक फाइटर जेट्स को अपने एरकाप कैरियर से लॉंच कर रहा था वहीं अब अमेरिका के सामें एक ऐस्ता धर्म संकटाया कि अमेरिका को डिसाइट करना था कि उसे किस प्रकार के एरकाप पे जाना था एक तरफ जहां अमेरिका को सोवियत यूनियन से काफी बड़ी टक्कर मिल लही थी वही वियत नाम वार उसके लिए एक गले की फांस बन चुका था वियत नाम वार में उस समय वियत नाम के पास जो सोवियत मिक 21 थे उन्होंने F-14 या ये कह सकते हैं कि F-4 फैंटम को कहीं न कहीं पीछे छोड़ दिया था क्योंकि F-4 फैंटम के पास उस समय जो स्ट्राइक पैकेज था और जो मनुवर बिल्टी थी वो मिक 21 के सामने फीकी पड़ रही थी और ये अमेरिका के लिए काफी चिंता का विशह था क्योंकि मिक 21 ने बहुत बड़ा नुक्सान उनको पहुचाया था और यहीं से शुरुवात होती है F-14 के जन्म की तो आए जानते हैं F-14 का जन्म बेसिकली किसलिए हुआ देखिए अमेरिकी नौसेना ने जब यह दिखा कि उसके F-14 फैंटम अच्छे से ऑपरेट नहीं कर पा रहें सोवियत मिक्स के अगेंस तो उन्हों ने यह किया कि अपनी पहली बार सोवियत अमेरिकी नौसेना ने एक रिक्वेस्ट फार प्रपोजल जारी किया यह बात है तकरीबार 1968 की जिसमें उसने कुछ बेसिक जो स्पेसिफिकेशन थी उनका जिक्र किया कहा गया अमेरिकी नौ सब्सक्राइब जो नेवी के लिए बनाया जाना है वह एयाइम फुर्टी एटीफ सरी 54 फोनिक्स और स्पैरो जैसी मिसाइल को लांच करने में सक्षम होना चाहिए वह एयाइम नाइन साइड वाइंडर जैसी मिसाइज को भी वह अपने साथ कैरी कर सके तो यहां पर कुछ और भी स्पिस्फिकेशन्स थी जिसको लेकर के उन्होंने अपना रिक्वेस्ट फर प्रोपोजल जारी कर दिया अब इसके जवाब में कई कंपनिया सामने आई यहें डैनियन डायनेमिक्स गुरूमन और तमाम मैकड़नल्ड डगलस आई नौत अमेरिकन रॉकवेल आई औ उसने भी इसके लिए अपलाई किया था लेकिन बाद में यहाँ पर मैकड़नल्ड डगलस और गुरूमन को शॉर्ट लिस्ट किया गया और इनसे कहा गया कि वो इस प्रोजेक्ट पे काम करें अब यहीं की देन थी कि अमेरिकी नौसेना के लिए F-14 टॉमकैट बन करके आय और इसका विंग स्पैन 19.54 मीटर का है इसकी हाइट तकरीबन 4.9 मीटर की है वहीं अगर हम बात कर लें इसके एमपटी वेट की तो इसका एमपटी वेट तकरीबन 19,839 किलोग्राम का है वहीं इसका मैक्जिमाम टेक ओफ वेट 33,725 किलोग्राम का है अब एरकाट की जो 30 किलोग्राम का द्राइट त्रस्ट और 104 किलोग्राम का त्रस्ट आप्टर बर्नर के बाद जन्रेट करते थे इसकी जो मैक्जिमम स्पीड थी वो मार्क 2.34 थी यानि कि तकरीबन 2485 किलोग्राम प्रतिगंटा हाइँ अल्टिट्यूट पे वहीं इसकी जो रेंज थी वो त सबसे इंपोर्टन बात करते हैं इसके आर्मामेंट्स की तो आर्मामेंट्स की बात करें तो यह एरक्राफ काफी ज्यादा लीधल था इसमें एक 20 मिलीमीटर की कैनन लगाई गई थी वहीं इसमें तोटल 10 हाट पॉइंट्स थे अब इसके स्ट्राइक पैकेज के अगर हम बात करें तो इस ट्राइक पैकेज में यह एएएँ फिक्टीफोर फोनिक्स और एएएँ सेवन स्पैरो जैसे मिसाइज को लेकर के उड़ सकता था बात में इसमें एएएँ नाइन साइड वाइंडर को भी माउंट कर दिया गया और लगभग ऐसा कहा जाता है कि 1990 के दशक से और पेववे जैसे बॉंब्स को लेजर गाइडर बॉंब्स को असानी से लाउंच कर सकता था अगर हम इसमें एवियॉनिक्स पर नजब डाले तो इसमें एक एन एपीजी सेवेंटीवर रेडार कर स्तमाल किया जाता था वहीं एएएएसन वंटर्टी इनर्शियल नेव आक वार में इरान के तरफ से F-14 नहीं अकेले तक्रीवन एक सो साथ इराकी जेट्स को वहां पर शॉट डाउन कर दिया गया था और इसको टोटल 12-16 जेट्स की हानी हुई थी इरान को और ऐसा कहा जाता है कि उनमें से लब आधे एरक्राप दूर घटना गरस्त हुए थे तो ये था अमेरिकी इतिहास का अमेरिकी नौ सेना का सबसे पावरफुल एरक्राप हाला कि इसके बारे में हमने कई सीजों को नहीं बताया है क्योंकि वीडियो बहुत जादा लंबी हो जाएगी अगर हम एक एक बात पर चर्चा करेंगे तो कभी न कभी हम इस पर पार कि वो बाते बताएंगे चो इस वीडियो में छूट गए हैं तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो अच्छा लगा है